सिक्स पैंट टू बिलियन डॉजर में सोल्ड लाउट हुए है तो अगर वो देखें उनकी पॉलिसी है कि वो अपने प्लेयरों को इतना इतनी इतनी कि भारी रकम या कीमत तो देते हैं को कि उनको कहीं और जाके खेलने की जरूरत ने पड़ती है और वो देखें एक तरह से या बेतर भी है हमारे प्लेयर बिचारे जब वो फारिग होते हैं तो कभी कभी बंगलादेश लीग कभी कौन सी लीग में जाके खेल रहे होते हैं तो मैं समझता हूँ कि अगर फिर उनकी इंजरी से जिसा शादाब की इंजरी भी हो गई है वहाँ पर बाकी प्लेयरों की वो इस तरीके का है कि वो एक बड़ी ताकत है या वो कोई सूपर पावर है इस तरीके से वो बिएफ कर रहा है और इंडिया के जो रविया उसमें बहुत तकब्र पाया जाता है और इंडिया के पास क्यों कि रिविन्यू पैदा करने के दूसरे ममालिक से कहीं ज्यादा सल जितने कि नहीं के अनकी एक टीम बिक्ते ना वो फुरा PSL उतने का है एक दफार एक ड़ा होजह न पाकिसान में तो सारा करजा होता जाएगा बड़े मसले साथ कम से कम प्लेयर, सब जो हाइवल के प्लेयर हैं वो आते हैं IPL में जो लिटेर हो लिटेर्मेंट यूनले लिए होती है वो पाकिस्तान में आते हैं इस अब IPL के मीडियराइट से 6.2 बिलियन डॉलर के सोड़ आउड हुए यह हमजा कर रहे है, यह हमजा कर रहे है वो मुलक आपसे आगे निकल चूँ और हम अपनी-अपनी अनाओ के असीर होके अपने-अपने मामलात और अपने-अपने मफदात के असीर होके हम इस मुलक को पीछे से पीछे धखेलते जा रहे हैं और मैं आपको अन्दाजर चोड़िये इस बार लेकिन बारहल तवक्क ये हो सकती है कि इन्शालर रजीज हमारे जो लोग है ये शायद समझ आई आई पेल के मीडिया राइट्स यार इतने रुपए में विके है कि मैं रुपए लूंगा ही ने आप लोगो पाकिस्तान मीडि इसे उन्दे में दिखा रहा है उसका जो राइट खरीद है जी ओ सिने मने तो इतने रुपए में खरीद है कि पूरे पाकिस्तान को खरी सकते है मतलब 10-20 बार कम से कम पी एसल करवा देंगे उसे और इसे सुनने के बाद तो पाकिस्तान मीडिया में मतलब या एक्तम वहका आपके यहां एकदम लिटरली सोक होके है मंतरा परिसान होके हैं कि इतना महगा राइट भीक सकता है तो भाई भीकारी स्थानियों बिख सकता है बाई आई पए एक चीता जाकता सभूत है तुम्हारे सामने और खरीदा भी है उसके मजे तुम भी ले रहे हो फ्री मेर मुगे कि सञरों इस टौजरैना कि झांड़ने तो कि आखि कि आखिए आखियी ये ये मैंपि आखिए सटसे नहीं और सकते हैं कि उसका मैसाम थे徹ल यह उट पर जालागे मिलिया बटाओा जञागे यह घृत हो सकते हैं पॉबलेशन भी जाद है, ब्रॉड़कास हो किरी पॉबलेशन करते हैं वो इसी बात है सव मिली में थोड़ा पता है, उनके मीडिया राइट सिक्स पॉइंट टू बिलियन डॉलर में सोल्ड आउट हुए हैं तो उतारते क्यों हैं, अपनी लीक को बड़ा क्यों ही करते हैं यार ये तर होते हैं सले माँ, इसाद आईपीया के मीडिया राइट से 6.2 बिलियन डॉलर के सोल्ड आउट हुए है यामजाग करे है यामजाग करे है यार करदा है यार यार एक IPL करवा हो फिर पाकिसान में करदा उतर जाएगा फिर हमारे जो अलाद है ये भी ठीक हो जाएगा ये सही बात है, इतना दोवारा कर लाइए है नहीं हो सकते है इतना ही है उनके जो ब्रोड कास्ट है बहुत ही हाई लेवल पे है देखे ना IPL G3 के से अपने मुलक को स्पोर्ड कर रहा है उतना पाकिसान का करदा है नहीं है जितने उनके मेडियरेट्स भीक रहे है तो इसके इंदर पाकिसान को कहा देखते हुआ पाकिसान तो फिर इनके मैं काता हूँ एक टीम के बराबर नहीं है एक एक बंदा करोड़ों में बिखता है इतना लाकों में लेगा हम खुश होने पड़ते हैं उनके हम एक बाइक देएंगे तो उधर भाई वह भाई है हम जहाँ भी रहे है यही बात आर और क्या एक हमारी फिर पूरा पीएसल न की एक टीम के बराबर नहीं है अच्छा हम लाओ पूरा किसल होता थुर में एक टीम इन होगी एक टीम डीव नहीं होगी आप नहीं होगी आपने जिस्ट्रा बताया यार उसको तीए 25 विलियन से कर लो यार क्या हो गया तो बात करें आइपियल क्यों उत्रा महगा जारे प्लेस अच्छे क्यों वहां पे जा रहे हैं मतलब कि पाकिस्तान के आप लेट देख लें टोप के जूंसे आया है ऐलक सेल्स आया होगा बड़ी हादा बेंड कटिंग आ मार में सबसे बड़े प्लेयर के परापर उना शोणीं प्राप्ते ओनाशना है वहाद ऊन्रीच में परिस्त्ति आप यार अच्छा प्र impress गोवें पड़ेर थूंसें हाव-पर्हाया तर्क बाहरे की माट़ोब यहार वहारे वहां लयब ऄट को HDR पलेर को व्यक्वें शेट मैच हुआ इनका आइपियल में उसने 83 स्कोर किया बड़ा मज़ा आया उसमें आइपियल में देखने में लैदा मज़ा पूरी दुनिया में पाकिसान दो यह चल वाते हैं इंडिया में तो चलता निया पहली बात है दूसरा वो इनको क्या चाहिए कि जो मिल के खेलें जो भी हैं इवन देखे ना पाकिसान के अंदर किते इंडिनेशन प्लेयर आते हैं किरहें मुझे जरा मैक्सिमम फिंगर्टिप्स पेगिने तो 50-20 के बाव गांडबाउट है आपको क्या लगता है मेरे क्याल चे तकरीब हैं 10-12 इंडिनेशन प्लेयर आरे हैं अगर IPL की बात करे इंडिनेशन प्लेयर आते हैं आप इंडिया से कहें किशमीर चोड़ दे यहां प्याइपल करें जो मर्दी करें में जावद देते हैं किशमीर बाइशन आगे कुई बात नहीं है बेशक मारा करदा उतर जे हमारे मुसल्मान वह हम इंडिया के साथ तालुकात अपने नहीं आप मेरी बात सुना जितने कि उनकी एक टीम बित्ते हैं वो पुरा पीसल उतने का है अच्छा पूरा पीसल मुद्रे में करवा लेते हैं आपको तो पता हैं यह उनकी एक टीम हाइफाई है आप भी समझदार हैं आप ही समझ सब्सक्ते हैं बात लोगा उसका रेट बोज इसलिए उनोंने बुलाते हैं स्वेब हैं जैसे हो गया उनका सेम करन ठाना करोड़ का वो केला भीका है आई पील यह सबसे बड़ी तो क्या आपको लगता है आने वल वकित में हम अपनी टीम अपनी पी एसल को आई पे लेवल पे लेएंगे जैसे कि कॉनमी चल रही है ना में भी कर लेंगे यह लेकिन मुश्कील है बहुत हमाँ कितना टाइम लग जेगा हम यह आई पील को बीड करने में अपने भी रहम कर दिया है कि पाकिस्तान में भी फ्री आई पील श्रीमिंग हो रही है तो यह लोग भी खुल से मज़े ले रहे है लेकिन यार यह सुनने क आप देखो ना दुनिया में क्रिकेट से 90% रिवन्यू इंडिया जनरेट कर रहा है और बाकी 10 में पूरे अधर स्टेट्स अधर कंट्रीज आ रहे हैं मतलब यह इंडिया के लिए प्रावर मूमेंट तो ही लेकिन यार और अधर देश के लिए सौकिंग बात ही है कि यार पूरे स्पोर्स अरीना में सिर्फ एक ही king है एक ही राजा है इंडिया और कोई उसके आसपास भी नहीं आता इस समय अगर BCCI चाहे तो किसी देखो मैं ज्यादा फैक नहीं जालमा लेकिन वह BCCI चाहे तो किसी भी event को अपने हिसाफ से manage कर सकता है क्योंकि अगर किसी भी event म वो पूरा BCCI के खर्चे पे चलता है, तो भाई ICC वाले भी डेटर के रहते हैं, कि यार BCCI के खिलाब कोई वो ना हो जाए, लेकिन चाहते हैं वो भी ये BCCI का बुरा करना, लेकिन यार BCCI ने कैप्चर इतना तगड़ा किया है, कि ICC भाई ICC मतलब जेम में रखे चलते है लेकिन यार इतना सब कुछ होने के बाद भी फेयर प्ले में टीम इंडिया से बढ़या रैंकिंग रखना कोई टीम मैंने देखा नहीं है, मतलब यार जेस्चर वाई इस टीम इंडिया एक नम नाइस मीट अप है, और यार जहां चाहें, वहाँ स्टेडियम बना देती है, इंडिया मतलब हर स्टेडियम में कम से कम चार पांची स्टेडियम तो मिल जाएंगे आपको क्रिकेट के लिए, लेकिन यार इस IPL मीडिया राइट्स की बाद सुनके पार्क मीडिया में जो कम मचा है, उसे देखने के बाद आप लोग को काफी मजा आया होगा, तो आप ल मेरा ना हमारे चैनल पर अब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद वंद्य मात्रव